हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। सो, आज जो रीडिंग करने जा रही हूँ ये होंगे लव RASHIFAL, no contact on and off contact वालों के लिए, जिसमें आपके पार्टनर की फीलिंग्स और एक्शंस देखेंगे इस हफ्ते की क्या होंगी, और साथ ही साथ हम लोग आपकी भी एनर्जीज को चेक करेंगे। इस रीडिंग को आप वैलिड समझ सकते हैं 27 नवंबर से 3 दिसंबर के लिए। येस, ये टाइमलेस रीडिंग नहीं है, ये RASHIFAL है, तो राशि के अनुसार आपको देखनी है। राशि आपको कौन सी चेक करनी चाहिए? Sun sign, moon sign, rising sign, जैसे चाहें वैसे आप रीडिंग देख सकते हैं। नाम के अनुसार देखें या लग्न के हिसाब से देखें या बर्थ डेट के हिसाब से देखें, जैसे चाहे वैसे देख सकते हैं। ये रीडिंग आप लोगों के लिए स्पेशली लव RASHIFAL है, बट जिन लोगों को करियर रिलेटेड, हेल्थ रिलेटेड या ओवरऑल सब्जेक्ट पर रीडिंग देखना या सुनना पसंद है वो लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी मिल जाएगी और स्क्रीन पे भी बार बार रिफ्लेक्ट होती है, वहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो करें, वहाँ पर आपको जो है वीकली रीडिंग्स देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ आज की जो रीडिंग है वो वैलिड होगी 27 नवंबर से 3 दिसंबर के लिए, ठीक है। सो एक एक करके मैं आप लोगों के लिए राशि अपलोड करूंगी। अगर आप लोगों को रीडिंग पसंद आती है तो आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अगर आपको कोई भी रीडिंग रिलेटेड जानकारी चाहिए या मेरे व्हाट्सअप चैनल रिलेटेड जानकारी चाहिए, इंस्टाग्राम रिलेटेड या ब्रेसलेट रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आपको स्क्रीन पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो दिख जाएगी, ठीक है। सो अब हम अपनी एक एक करके राशि शुरू करते हैं। तो अब बारी है लियो यानी कि सिंह राशि की। देखेंगे सिंह राशि वालों के लिए उनकी लव लाइफ में क्या एक्सपेक्टेड है 27 नवंबर से 3 दिसंबर तक, ठीक है। यूनिवर्स मुझे बताएं लियो राशि वाले अपने पार्टनर के लिए क्या फील करेंगे और उनकी लव लाइफ में क्या एक्सपेक्टेड है 27 से 3 दिसंबर ओवरऑल सिंह राशि वालों के लिए उनकी लव लाइफ में क्या एक्सपेक्टेड है। Five of swords, ace of cups, knight of pentacles and bottom of the deck tower. Okay universe मुझे बताएं इनके पार्टनर की फीलिंग्स क्या होंगी इनके लिए, इनके पार्टनर की फीलिंग्स और एक्शंस क्या होंगे। लियो राशि वालों के पार्टनर की फीलिंग्स और एक्शंस 27 नवंबर से 3 दिसंबर क्या होंगी इनके लिए। Judgement, justice, king of swords, king of cups, three of pentacle, oh three of wands, ten of pentacles, king of wands, hermit, king of pentacles, four of cups and bottom of the deck seven of swords. Hmm. Okay, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा दिखाई दे रहा है कि लियो राशि वाले इस हफ्ते किसी बहुत ही बड़े चेंज से, रिलेशनशिप में किसी तरीके के परिवर्तन से गुजरेंगे। यहाँ पर separation, distance, misunderstanding, blockages clearly मुझे दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर क्लियरली मुझे दिख रहा है कि आपके रिलेशनशिप में किसी तरीके का बहुत मेजर चेंज आएगा, या जिस रिश्ते को आप अभी तक क्विट नहीं कर पा रहे थे, आप फाइनली इस हफ्ते इस रिश्ते को क्विट करेंगे, इस रिश्ते से दूर भागेंगे या इस रिश्ते को कंप्लीट सेपरेशन से लाइक सेपरेट मान लेंगे। आप समझ लेंगे कि एंडिंग अब हो चुकी है, बस इससे ज़्यादा अब मैं इस रिलेशनशिप को और टाइम नहीं दे सकता और इस रिश्ते में इन्वेस्ट नहीं कर सकता। आपकी तरफ से सबोटाज की एनर्जी है, यानी कि आप अपने पार्टनर के नंबर और लाइक डिलीट कर देंगे या तो उन्हें ब्लॉक करेंगे। ये रिसेंट पास्ट की भी एनर्जी है, तो क्लियर चांसेस है कि ऑलरेडी आप हो सकता है कर चुके हैं। आप एक बहुत बड़े बड़े निर्णय पर आएंगे जहाँ पर आप डिसाइड कर लेंगे कि इस रिलेशनशिप में आखिर आप क्या चाहते हैं। यहाँ पर एस ऑफ कप्स की एनर्जी रिप्रेजेंट करती है कि आप अपनी लाइफ में रोमांस को बहुत मिस कर रहे हैं। ऐसे तो आप खुद से सेल्फ लव कर रहे हैं, बट आपकी पूरी एनर्जी आप सरेंडर करते हुए यूनिवर्स पे नजर आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है कंप्लीट सरेंडर है, जो होगा ईश्वर की मर्जी से होगा वाली एनर्जी है। आप चाहते हैं आपके पार्टनर खुद होकर आएँ और आपको अपनी फीलिंग्स कन्फेस करें, जो भी उनके मन में है वो एक्सप्रेस करें, because it's been so long कि वो आपको अपनी फीलिंग्स नहीं बताते, ना ही एक्सप्रेस कर रहे हैं, ना ही एफर्ट डाल रहे हैं, जिससे आप बहुत अपसेट हैं। आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर का आप वेट करते करते थक चुके हैं, बट ये व्यक्ति है कि आने का नाम ही नहीं ले रहे, जिसके वजह से आप अपने रिलेशनशिप में सबोटाज की एनर्जी लेकर आए हो और आप सब कुछ खत्म करते हुए अपने जीवन में अपने आप पे फोकस करते हुए अपने आप की पॉजिटिव साइड्स पे देखते हुए नजर आ रहा है। ऐसा लग रहा है कि सब पॉजिटिविटी को आप देखेंगे, फील करेंगे कि क्या अच्छा है आपकी लाइफ में, ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करते हुए, thank you बोलते हुए यूनिवर्स को नजर आ रहे हैं और कंप्लीट सरेंडर यूनिवर्स के सामने कर रहे हैं। यानी कि ऐसा लग रहा है कि आप आप let go कर रहे हैं सिचुएशन को कि ठीक है, अब मेरे को इस बारे में सोचना ही नहीं है, ज़्यादा सोच विचार ही नहीं करने हैं, जो होगा वो भगवान की मर्जी से होगा, मेरे सोचने से क्या बदल जाना है। तो इस तरीके की एनर्जी आपके अंदर बहुत पॉजिटिव है और मुझे ये नहीं लग रहा है कि आप लड़ाई झगड़ा करके, गुस्सा करके इस रिश्ते को कम्प्लीटली ख़त्म कर रहे हैं। नहीं, आपको कहीं ना कहीं लग रहा है कि इस सिचुएशन में अपने पार्टनर को लेकर इतना ज़्यादा ऑब्सेस्ड रहने का कोई पॉइंट नहीं है। आप धीरे दिन ब दिन उनसे बहुत अटैच हो गए हैं, लेकिन वो सामने वाले व्यक्ति का जो कम्युनिकेशन मिलना चाहिए वो आ नहीं रहा है, जिसकी वजह से आप कहीं ना कहीं ऐसे हो रहे हैं कि नहीं, I I don't think so, मुझे इसमें अपनी और एनर्जी देनी चाहिए। यहाँ पर क्लियरली मुझे जो आपके पार्टनर की फीलिंग्स में दिखाई दे रहा है, आपके पार्टनर एक नए समय से गुजरते नजर आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि कोशिश बहुत कर रहे हैं अपने लाइफ में अपने आसपास के लोगों को बैलेंस करने की, अपने आसपास के लोगों को संभालने की। कहीं ना कहीं ये अपनी लाइफ में वेल्थ भी रिसीव करते नजर आ रहे हैं, इनको धन लाभ भी है, पैसा भी है, और कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है कि अपनी लाइफ में दोबारा चीज़ें को बैलेंस करने की, सेटिस्फाइड होने की कोशिश कर रहे हैं। I can see a celebration, हो सकता है कोई सेलिब्रेशन वगैरह में पार्टिसिपेट किया है या किसी तरीके के बड़े मेजर इन्वेस्टमेंट्स भी कर रहे हैं, ऐसे चांसेस क्लियरली दिख रहे हैं। बट कहीं ना कहीं आपके पार्टनर अपनी लाइफ में अपने आप में एक नई शुरुआत करते, एक नए अवतार में आते हुए नजर आ रहे हैं। क्लियरली दिख रहा है कि नए अवतार में रिसेंट पास्ट से ही आ चुके हैं, ऑलरेडी इन्होंने अपनी लाइफ में कुछ डिसीजन ले रखे हैं। करेंटली मुझे आपके पार्टनर की एनर्जी में ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर बहुत स्ट्रांगली अपनी लाइफ को वापस से बेटर करने का प्रयास कर रहे हैं, अपनी लाइफ का कंट्रोल हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर थोड़ी सी फ्लर्टेशियस एनर्जी भी है, अपनी लाइफ में पैशन, रोमांस और इंटीमेसी को भी मिस कर रहे हैं जो आपके साथ थी, और कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि बहुत ही बैलेंस रहने की कोशिश कर रहे हैं, चीज़ों को बहुत बैलेंस करने की कोशिश, मतलब बोलते हैं ना, संभालने की कोशिश कर रहे हैं।
ये व्यक्ति अपने काम पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं या अपनी लाइफ में दूसरी चीज़ों को ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि बाकी चीज़ों पे ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड है और चांसेस है ये किसी लीगल मैटर या किसी तरीके के सेपरेशन से गुजर रहे हैं जिसमें ये बहुत ज़्यादा अपना टाइम देते हुए नज़र आ रहे हैं। क्लियरली मुझे ऐसा दिख रहा है कि हो सकता है करंट एनर्जी में ये रिसेंट पास था, ये करंट एनर्जी है जहाँ पे मुझे लग रहा है या तो किसी लीगल मैटर या सेपरेशन से गुजर रहे हैं या इस वक्त इनके आसपास ऐसी एनर्जी है जहाँ पर ये बहुत बैलेंस यानी कि फेयर रहने की कोशिश कर रहे हैं, जो सही है उसका साथ देने की कोशिश कर रहे हैं। ऑब्स्टेकल में क्लियरली मुझे दिख रहा है कि ये अपना लव, रोमांस, अपने अंदर की जो फीलिंग्स है उसे हाइड करते हुए नजर आ रहे हैं। ये पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये आपको इमोशनली खुद को एक्सप्रेस ना करें, इमोशनल अपने इमोशंस ना दिखाएं। ये अपने आप को बहुत कंट्रोल करते हुए, होल्ड करते हुए मुझे ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लग रहा है इमोशंस अपने छुपाते हुए ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। बिहेवियर में काफ़ी कोल्ड एनर्जी है, ऐसा लग रहा है ये आपसे किसी बात को लेकर नाराज़ हैं, गुस्सा है या आपको लेकर काफ़ी इनका बिहेवियर रूड है जिसमें आप इनसे रिस्पॉन्स की भी उम्मीद कर रहे हो तो ये रिस्पॉन्स देने की जगह आपसे थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो रहे हैं। क्लियरली मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं एक गहरे सोच विचार के लिए इस हफ्ते नजर आएंगे। इस, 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 इस हफ्ते बहुत गहरे सोच विचार लॉन्ग टर्म के बारे में सोचेंगे कि यार लाइफ में इस तरह कैसे आगे बढ़ेंगे और बहुत ज़्यादा ऐसी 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 चीज़ें करेंगे जिसमें इन्हें लगेगा कि ये जो भी कर रहे हैं वो राइट कर रहे हैं। और इसी की वजह से आपकी एनर्जी में ऐसा है कि इट्स बेटर कि मैं अपनी ज़िंदगी में अपने आप पे ध्यान दूँ। हाँ, ये अगर आप कोई सिंगल हैं, डेटिंग का ट्राई कर रहे हैं तो चांसेस है कि कोई नया व्यक्ति आप में इंटरेस्ट ज़रूर लेगा। इस हफ्ते चांसेस बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं। बट कहीं ना कहीं अगर आपके एक्स की बात करूं, जो व्यक्ति आपके साथ नो कॉन्टैक्ट में है, उस व्यक्ति का बिहेवियर कहीं ना कहीं थोड़ा सा रूड है या थोड़ा सा कोल्ड है आपके साथ, या आपको एक्सप्रेस करने से इनकार कर रहे हैं, आपसे नाराज़ हैं, आपसे गुस्सा है। ऐसा लग रहा है कि अगर आप उनको अप्रोच भी कर रहे हैं तब भी ये व्यक्ति आपको बहुत एटीट्यूड या ईगो दिखा रहे हैं। इनको कहीं ना कहीं लग रहा है कि आपके साथ जो है, जो लाइफ इनकी है, मतलब जो भी आप दोनों के बीच में हुआ उसकी वजह से ये अकेले ही सफ़र करते रहे या इन्होंने अकेले को अकेले ही अंधकार फेस किया, आपकी लाइफ में आपको कोई नुकसान नहीं हुआ, इन्हें बहुत नुकसान पहुंचा, जिसकी वजह से आपके पार्टनर किसी बात को लेकर बहुत ही ईगो में, ऐसा लग रहा है हर्ट नहीं है बट ऐसा लग रहा है ईगो में आ चुके हैं। आपके पार्टनर बेसिकली ऐसा लग रहा है कि इमोशन से ज़्यादा लॉजिक्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्हें लग रहा है इमोशनली हैवी होने की जगह प्रैक्टिकल होने की ज़रूरत है ज़रूरत है। आपके पार्टनर बहुत प्रैक्टिकल डिसीजन लेने की कोशिश कर रहे हैं और उन्हें लग रहा है वही राइट है जो ये सोच रहे हैं, वही इन्हें सही लग रहा है। यहाँ पर क्लियरली मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है इस रिलेशनशिप को लेकर आपके पार्टनर बहुत कंप्लेनिंग स्वभाव के नजर आ रहे हैं, जहाँ पे इन्हें लग रहा है कि इस रिश्ते में बिल्कुल भी हैप्पीनेस नहीं है। साथ ही साथ ये जहाँ है वहाँ भी ये कुछ खास खुश नहीं है। क्लियरली मुझे दिख रहा है कि अपनी लाइफ में ये कुछ तरीके के परिवर्तन या चेंजेस चाहते हैं, ये चाहते हैं कि ये अपनी लाइफ को बदल दें, बट ये लाइफ को बदल भी नहीं पा रहे। ऐसा लग रहा है कि क्लियरली आपके पार्टनर जो है इस वक्त क्लियर थॉट्स में नहीं है। इनका मेंटल, इनको लगता है कि ये प्रैक्टिकली बहुत सही सोच रहे हैं, एकदम राइट सोच रहे हैं, बट कहीं ना कहीं इनके थॉट्स में मुझे प्रैक्टिकलिटी या क्लैरिटी बिल्कुल नज़र नहीं आ रही है। ऐसा लग रहा है कि ये इस रिश्ते को भी लेकर काफ़ी कंप्लेनिंग स्वभाव में है, काफ़ी कंप्लेन कर रहे हैं। साथ ही साथ जहाँ ये हैं वहाँ भी ये खुश नहीं है। थर्ड पार्टी सिचुएशन में भी कोई प्रॉब्लम चल रही है। अगर आप थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं तो डेफिनेटली किसी थर्ड पार्टी से इनका प्रॉब्लम चल रहा है। ये इस वक्त कहीं ना कहीं बहुत स्ट्रेस से या किसी तरीके के स्ट्रगल से गुजर रहे हैं, जिसके वजह से भी ये कहीं ना कहीं आपके साथ बहुत ही कोल्ड बर्ताव दे रहे हैं। यहाँ पर आपने ऑलरेडी सब कुछ भगवान पर छोड़ दिया, ऐसी एनर्जी क्लियरली दिख रही है।
इनकी एनर्जी में क्लियरली दिख रहा है कि ये व्यक्ति आपको स्टॉक ज़रूर करेंगे, आपके लिए बहुत ज़्यादा आपके पीछे भागते हुए, आप में इंटरेस्टेड होते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन जैसे ही आप इनको अप्रोच करेंगे तो इनका बिहेवियर बहुत कोल्ड या एकदम रिस्पॉन्स ना देना, अप्रोच ना करने वाली एनर्जी ज़्यादा दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर में मुझे थोड़ी सी चीटिंग एनर्जी भी दिखाई दे रही है, तो चांसेस है कि ये व्यक्ति कहीं और ट्राई करने की कोशिश करेंगे, किसी और व्यक्ति में इंटरेस्ट लेंगे, क्योंकि यहाँ पर थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिप्रेजेंट कर रहा है किसी तीसरे व्यक्ति को। तो यहाँ पर चांसेस बहुत स्ट्रॉन्ग है कि किसी तीसरे व्यक्ति को डेट करने के बारे में सोच रहेंगे या किसी सोचेंगे या किसी तीसरे व्यक्ति को अपनी ज़िंदगी में लाने के बारे में सोचेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं किसी और को लाने के साथ साथ किसी और में इंटरेस्ट लेने के बावजूद ये आपकी तरफ देखते हुए, आप में इंटरेस्ट लेते हुए, आपकी लाइफ पे झांकते हुए, आपकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है उस पर ध्यान देते हुए नजर आ रहे हैं। ये व्यक्ति आप में बहुत इंटरेस्टेड नजर आएंगे, काफ़ी ज़्यादा। इनके अंदर इनसिक्योरिटीज़ बहुत बढ़ेगी, काइंड ऑफ जेलसी कि शायद आपकी लाइफ में कोई और व्यक्ति है, शायद आप किसी और में इंटरेस्टेड है, या शायद आपकी लाइफ में आप आगे बढ़ गए हैं। इस तरीके के बहुत सारे थॉट्स भी रहेंगे, कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन भी रहेगी। ये आपको बेसिकली सीधा साधा नहीं समझेंगे, इन्हें लगेगा आप जितने सीधे दिख रहे हो इतना सीधा कुछ नहीं हो सकता, कुछ गड़बड़ ज़रूर है, गड़बड़ वाली एनर्जी ज़्यादा दिख रही है। आपके पार्टनर की ओवरऑल एनर्जी में मैं देख रही हूँ कि ये काफ़ी कंफ्यूज और मिक्स्ड एनर्जी में है। इमोशनली अपने इमोशंस को बहुत कंट्रोल करेंगे, एक्सप्रेस करने से इनकार करेंगे। ओवरऑल कहूँ कि क्या ये हफ्ते यूनियन की पॉसिबिलिटीज़ है, तो यूनियन मुझे इस हफ्ते नहीं दिखाई दे रहा है। इस हफ्ते कहीं ना कहीं ये ज़रूर है कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा आपको लेकर इनसिक्योर ज़रूर फील करेंगे, ऐसी एनर्जी है। जो स्ट्रॉन्ग साइंस मुझे आपके पार्टनर की दिखी है वो Libra, Aquarius, Gemini, Cancer, Scorpio, Pisces और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न की ज़्यादा मिली हैं। ये साइंस ज़्यादा स्ट्रांगली हो सकती हैं। बाकी या ओवरऑल ये रीडिंग में जहाँ पे मैं देख पा रही हूँ यूनियन फिलहाल इस वीक मुझे नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। सो ये थी आप लोगों की रीडिंग। अगर आप लोगों को रीडिंग पसंद आई आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, ढेर सारा प्यार दें। उसके अलावा अन्य कोई जानकारी अगर आप लोग चाहते हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल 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 जाएगी और क्लेम करने के लिए आप कमेंट बॉक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखें, मुस्कुराते हैं, बाय, टेक केयर, ओम साई राम।